तन्जीम फ्लाहे मिलत ने शादी ब्याहा में देर रात तर डीजे बैंड बाजे से होने वाले शोर गुल से स्थानिय नागरिकों को नजात दिलाने के लिए अच्छी पहल की है। तन्जीम फ्लाहे मिलत कमिटी ने नई सोच के साथ समाजिक कुरीतियों को दूर करने फिजूल खर्च रोकने और इस्थानिय नागरिकों को आधी रात तक डीजे बैंड बाजे की शोरगुल से होने वाली परिशानियों से नजात दिलाने का फैसला लिया है। तन्जीम फ्लाहे मिलत कमिटी के सेकरेटरी का ही कहना है कि डीजे वा बैंड बाजे की उप्योग से ध्वनी प्रदूशन होता है। साथ ही आमनागरिकों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है। इस वज़े से डीजे पर प्रतिबंद लगा दिया गया है। तन्जीम फिलाहे मिलत कमिटी के अनुसार मुसलिम समाच के लोगों को शाम चार बजे से पहले निकाह करानी की हिदाय दी गई है। शादी विया में अक्सर बरात पहुचने में देर होती है और शादी कारकरम देर रात तक चलते हैं। बरात विलंब से आने के कारण वरवदू दोनों ही पक्षों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है। इसके साथी निकाह कराने के लिए काजी को देर रात तक बैठना पड़ता है जो की बिलकुल उचित नहीं है। इसके लावा समाज के कई अन्य प्रचलनों में सुधार करने का प्रयास भी वरिश्च जनों के सयोग से किया जाएगा। शादी विवा के समय दहेच के समान को सामने दिखाने के लिए रग दिया जाता है जो की उचित नहीं है। समाज में शुक्षा के स्थर को सुधारने की बेहत जरूरत है। तन्जीफ लाहे मिलत के अनुसार बरात में डीजे बेंड बाजे के कारण बराती देर रात तक सबकों पर डांस करते हैं जिससे बरात में काफी देर होती है। इस दोरान रास्ते बर पठाके और बंप फोड़े जाते हैं इसे कई बार दुरगटाएं होने की सुचना भी मिलती है। इस पर भी कमिटी द्वारा प्रतिबंद लगा दिया गया है। तन्दीफ लाह मिलत कमिटी ने कई मुद्दों पर बात की जिसमें कई गाउं के लोग शामिल रहे। भारी तदात में लोगों ने दूर दूर से आए उलिमा का इस्तखबाल कर उनके फैसलों की सरहना की। बरात वक्त पर यानि एक बज़े तक पहुच जाने पर बात हुई जिसमें दूर दूर से आए उलिमाओ से बातशीत की गई और सभी छेतरवासियों को इसके बारे में बताया गया। साई लोगों ने सभी फैसलों पर सहमती जटाई दूर्दराज से उल्माओं के फैसले की सभी ने सरहना की तन्जीब फिलाए मिल्लत के इस कालक्रम में बरेली से मुलाना आकल सहाब मुरादबाद जामिया नाइमिया से मुफ्ती अयूब सहाब सुन्डी मुस्लिम उल्मा ओल जन्ने भाई आदी लोग मौचूद रहें में बहुत हुशी मैसूस कि मैंने कख्ड़किया में तन्जीम फिलाए मिल्लत के बेहनर तले मुनह अग्रदा इस प्रूराम में इस मीटिंग में जिसमें इनावदे के अमायदीन, दानिश वरान और तूरे दिला मुरादबाद क जो अलमाय खिराम मौजूद रहें, शादियों में खासतोर से गहर शरी जो रुसम और विवाच पड़ गए हैं, उनके खिलाब इन तरह से जंग का भी बजाया है, भाती की रोटी है, इसके खिलाब कायद मुत्तव का राय आम्मा पेश हुई, बहुत अच्छा लगा, जर जरुरत है कि समाज से पुराईयों और वेहाईयों को खत्म किया जाए, उस खात्मे के लिए जैसे के सेभी साथ ने को पाया, डिसिप्लिन चाहिए, उनाफम होना होगा, युनाइटन होना होगा, और हमारी जमाएत के खुलमा और अवाम को, सब को एक साथ, बादा आपता के लिए, अच्छे नताइच के लिए पेश खैमत थाबित होगी, मौलाना कारी सखावत हुसेन साथ, नापून का वाले, तंदीम पलाए मिल्लत के सरपरस्त, मैं उनको, तंदीम पलाए मिल्लत के इसलाह उम्मत के सरपरस्त, मैं मुबारक बात देता हूं उने और ढ़किया आने वालों का इस्तकबाल किया, जरूरत है कि टीजे बाजे पर पावंदी होनी चाहिए शादी में, खड़े होके खाने पर पावंदी होनी चाहिए शादी में, निकाह नपणा इमाम अधरात और उलमा उन लोगों के, उन शादियों में, उन दूलों के, जिनकी शादियो में घे शही रूस्मात अलल इलाइलान होती हैं ऐसा उल्मा एकराम का फरीदा है आज खुशी हुई एक तंदीम फराहिमिल्लेद एसे आलिमों के कि खिद्मात करेगी अगर कोई परेशानी ठड़ी होती है उनका साथ देगी तंदीब पलाए मिलना इसलिए उल्मा एकराम को ऐसी शादियों में जिन में बेहुदा फुराफात हो ऐसी शादियों के दूलों का निकाना पढ़ाएं और अवाम ऐसी शादियों का पाईकाट करें तो समाज में पहले गुराणियों को बेहाइंयों को रोकने के लिए अल्हम्दुलिल्ल्ह मैदान में आये हैं उल्मा मैं समझता हूं इंशालला ढगिया कन्वेंशन ये पूरे इलाके के लिए आइडियल बन जागा